वेलकम गाज टेकनिकल भायाजे दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि Amazon से आप कैसे कोई भी प्रोड़क्ट अपने घर पे चाहें वो 100 रुपे का हो या 10 रुपे का हो फ्री ऑफ कोस्ट फ्री डिलेवरी चार्ज में अपने घर पे कैसे मंगा सकते हैं जिसमें कि आपको एक डुपे का भी कूडियर चार्ज ना लगे तो stay tuned दोस्तो end तक हमार साथ end तक बने रही है ताकि आपको पूरी जानकाड़ी मिल सके पूरी ट्रिक को फॉलो करने के बाद ही आपको फ्री डिलेवरी मिलने वाली है तो चले दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं तो चुकी मैं आपको Amazon बताने वाला हूं इसलिए सबसे पहले हम करेंगे Amazon एप को ओपन कि Amazon को ओपन करने के बाद आप कोई साभी प्रोडेक्ट चूज कर लिए मैं आपको सेंपली सा करके दिखाना है इसलिए शेंपू कर लेता हूं चले संसिल का सैंपो तो 119 रुपय का है मैं इसे सलेक्ट करता हूं सलेक्ट करने के बाद आप दोस्तों यहां पर देख सकते है यहां पे 219 रुपया इसका प्राइस है और इस पे जो सर्विस चार्ज मुझे लगने वाली है वो लगने वाली है 40 रुपय की तो इस चार्ज से बचने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे इसे add to card कर देंगे और अपने card में add कर लेंगे add करने के बाद आप सिंपली सा back चले जाएंगे आपको आगे इसमें कोई छेड़ चार नहीं करने आप बैक जाएंगे और बैक जाने के बाद कोई ऐसा product चूज करेंगे जिसमें की इसके price को मिला कर 219 रुपए इसका है इसके 219 रुपए और उस product के price को मिला कर minimum 500 रुपए हो जाएंगे तो उसके लिए चले मैं कोई एक चीज सर्च मार लेता हूं मैं चले wallet सर्च मार लेता हूं wallet का price branded wallet होगी तो ज्यादा होगा चले wallet का मैंने सर्च मार लिया तो wallet सर्च मारने के बाद देखें यहाँ पर बहुत सारे wallet है मैं एक wallet select कर रहता हूं लेकिन products चूज करते बाग दोस्तों आप एक चीज़ जरूर ख्याल रखेंगे कि आप जो product select कर रहे हो उसके नीचे amazon fulfill जरूर लिखा हो क्योंकि यह trick इसे भी कार्ट में add कर लें इसे भी कार्ट में add करने के बाद आपको क्या करना है सिम्प्ली सा अपने कार्ट पे चले जाना है कार्ट पे जाने के बाद आप डेख सकते हैं यहाँ पे दोनों का price जुड़ गया और यहाँ पे लिख गया है your order is eligible for free delivery that's mean आपको जो delivery charge यहाँ पे पे करने थे दिल्वीर चाहर जो लगने थे 70 प्लस 40 110 रुपए का वो आपको फोकट में मिलने वाला है तो उसके लिए क्या करें अब आगे आप बढ़ें उसके बाद आप अपना एड्रेस सेलेक्ट करें एड्रेस सेलेक्ट करने के बाद आप सिंपली सार डिलेवर टू इस एड्रेस पे क्लिक करें डिलेवर टू डिस आड्रेस पे क्लिक करने के बाद यह आपको टाइम बताएगा कि मैं आपको इस डेट से के बीच में डिलेवर करने वाला हूं उसके बाद आप क्या करें कि इसके पैमेंट मोड में चले जाए और आपको यहां पे पे ऑन डि पेका माइनस करके आपका यहां पे आ गया है उसके बाद आप क्या करें प्लेस ओर्डर पे क्लिक करते हैं आपका जो ओर्डर है आपने जो भी प्रोड़क्ट सेलेक्ट किया है वो आपका यहां पे प्लेस हो जाएगा लेकिन यह तो दोस्तों दो प्रोड़क्ट हो गए जो क कि मुझे एक प्रोडर्ट चाहिए नहीं था और दूसरा चाहिए था तो उस पर डिलेवडी चार्ज लग रहा था तो अब हम क्या करेंगे अब आपको क्या करना है एक ट्रिक फॉलो करनी है जिससे कि आपका फ्री हो जाएगा आप कंटिन्यू स्वापिंग पे डिलेवडी क सेंग्मेंट में चले जाए योडॉड और में जब आप जाएंगे यह देखें mail मेरा आगया योड और में जाने के बाद आपको यहां पर दो product आपके order list में दिखेंगे इस में से आप कया करेंगे जो product आपको नहीं चाहिए उस product पर आप ख्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद जब वो open होगा तो आपको दोनों order एक सर दिखेंगे तो जो order नहीं चाहिए जो सामान आपको नहीं चाहिए उस पर tick mark करेंगे और करेंगे cancel this item cancel this item करने के बाद आपका जो product है जो unnecessary product है वो cancel हो जाएगा और दूसरा जो product है जो कि आपको चाहिए वो आपके order list में रहेगा आप चाहिए तो आप अपने your orders में जाके देख सकते आपका product जसका तस है वो आपको उसी date में deliver होने वाला है और same price में जो कि वहाँ पर price था without किसी any courier charge उमेद है दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगे कर पसंद आई है तो इस चैनल को subscribe कर लिजेगा वीडियो को like किजेगा दोस्तों के साथ भी share किजेगा ताकि उनके courier charge का बोज भी उनके उपर से कम हो सके और हमें comment जरू किजेगा कि आपको वीडियो में कौन सा part best लगा तो चले दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में